दोस्तों, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो, आज 23 जून 2023 को फेडरल रिजर्व के एक मेंबर ने कहा कि दो बार इंटरेस्ट रेट बढ़ाने की बात जो वो कर रहे हैं, वो सिर्फ एक प्रोजेक्शन है और उन्हें भी एक्चुअल में पता नहीं है कि वो आने वाले महीनों में इंटरेस्ट रेट को बढ़ाएंगे कि नहीं। उसी तरह से दूसरे फेडरल रिजर्व के मेंबर ने कहा कि उन्हें लगता है अभी यहाँ से इंटरेस्ट रेट को ये साल के अंदर नहीं बढ़ाना चाहिए। तो जैसे कि आपने देखा, दो फेडरल रिजर्व के मेंबर ये बता रहे हैं कि पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा है कि बचे हुए साल में इंटरेस्ट रेट ना बढ़े। दोस्तों, हम आपको हमारे वीडियो से ये लगातार बताते आ रहे हैं कि यहाँ से इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ेंगे और हमने आपको वीडियोस के अंदर क्लियरली एक कारण बताया है कि पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा है कि जुलाई 2023 में इन्फ्लेशन 3.50% पे आ सकता है और वही समय पे इंटरेस्ट रेट 5.25% पे रहेंगे। तो इंटरेस्ट रेट और इन्फ्लेशन के बीच में एक बहुत ही बड़ा गैप हो जाएगा और उस वजह से जुलाई 2023 के मीटिंग में पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा है कि फेडरल रिजर्व इंटरेस्ट रेट ना बढ़ाए। और आप देख सकते हो आज 23 जून 2023 को फेडरल रिजर्व के दो मेंबर्स यही सिग्नल दे रहे हैं। गोल्ड कल इंटरनेशनल मार्केट में 1935 डॉलर के नीचे बंद हुआ है और अभी भी गोल्ड 1935 डॉलर के नीचे काम कर रहा है। तो गोल्ड के लिए आने वाले दिनों में एक हज़ार आठ सौ पचानवे डॉलर ये महत्वपूर्ण सपोर्ट है। एक हज़ार आठ सौ पचानवे डॉलर ये गोल्ड के लिए डेली चार्ट के ऊपर 200 दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। इंडिया के अंदर हमने आपको गोल्ड के लिए क्लियरली बताया था कि गोल्ड के अंदर गिरावट अट्ठावन हज़ार चार सौ तक आ सकती है। गोल्ड ने इंडिया के अंदर हमारे नीचे की तरफ के तीनों टारगेट हासिल कर लिए हैं। गोल्ड की ये गिरावट के अंदर हमने आपको क्लियरली बताया था कि उनसठ हज़ार नौ सौ पे आप अपने कैपिटल का 20% लगा सकते हो। उनसठ हज़ार दो सौ के ऊपर आप 20% और लगा सकते हो। और गोल्ड अगर अट्ठावन हज़ार चार सौ तक नीचे आता है तो आप अपने कैपिटल का 30% और लगा सकते हो। इस तरह से गोल्ड की गिरावट के अंदर आप अपने कैपिटल का 70% इन्वेस्ट कर सकते हो। दोस्तों, आपके पास अभी भी 30% कैपिटल बचा है। हमें लगता है गोल्ड अगर इंटरनेशनल मार्केट में एक हज़ार आठ सौ।
डॉलर तक नीचे आता है तो वहाँ पर वो कैसे परफॉर्म करता है ये देखना ज़रूरी है। और उसके बाद हम डिसाइड करेंगे कि ये बचा हुआ थर्टी परसेंट कैपिटल हम कहाँ पर लगा सकते हैं। सिल्वर अभी भी इंटरनेशनल मार्केट में उसके 200 दिनों के सिंपल मूविंग एवरेज के पास काम कर रहा है। सिल्वर ने अभी ये 200 दिनों के सिंपल मूविंग एवरेज के नीचे बड़ी क्लोजिंग नहीं दी है। तो आने वाले दिनों में सिल्वर यहाँ पर कैसे काम करता है ये देखना ज़रूरी होगा। इंडिया के अंदर हमने आपको बताया था कि सिल्वर की गिरावट के अंदर जो आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो उसके लिए स्टॉप लॉस होगा सड़सठ हज़ार पाँच सौ रुपये का। लेकिन कल के वीडियो में हमने आपको दिखाया कि सितंबर 2022 से जो सिल्वर के अंदर तेज़ी की शुरुआत हुई है, वहाँ से जो राइजिंग ट्रेंड लाइन सिल्वर के लिए कंटिन्यूसली सपोर्ट का काम कर रही है, उसका सपोर्ट आता है छियासठ हज़ार आठ सौ के पास। उसी तरह से डेली चार्ट के ऊपर सिल्वर का 200 दिनों का सिंपल मूविंग एवरेज आता है छियासठ हज़ार नौ सौ के पास। तो छियासठ हज़ार आठ सौ से छियासठ हज़ार नौ सौ ये बहुत ही महत्वपूर्ण सपोर्ट हो जाता है सड़सठ हज़ार पाँच सौ के नीचे। तो इन लेवल्स के ऊपर ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.